A very good morning to all of you. I am Richa Sharma and you are watching Parcham. सुबह के बज चुके हैं सात, जल्दी से आ जाइए, जुड़ जाते हैं क्योंकि it is time for our daily CA session. अगर हम हिंदू कैलेंडर के हिसाब से देखें तो अभी चल रहा है पौष महीना, शुक्ल पक्ष की आज तृतीया है और ऑफ कोर्स जनवरी आप सबको पता है और आज है date fourteen of January, fourteen of January और आज एक बहुत प्यारा सा त्यौहार है जो कि है Lohri. So happy Lohri to everybody और may you have a lot of festivities, खूब खुशियाँ आए। आज और कल दो दिन काफ़ी सारे त्यौहार हम लोग मनाएंगे। सो, लोहड़ी जो है बेसिकली वो एक हिंदू फेस्टिवल होता है और पर्टिकुलरली ये संक्रांति के एक दिन पहले या एक रात पहले मनाया जाता है। तो पंद्रह तारीख को इस बार संक्रांति आएगी और जिसे हम उत्तरायण भी बोलते हैं, और जो फोर्टीन्थ है उसको हम लोहड़ी के तौर पे मना रहे हैं। लोहड़ी बेसिकली हार्वेस्ट के समय का फेस्टिवल है, जब फसल कटती है और बहुत सारी खुशहाली आती है because इतना सारा प्रोड्यूस जो हमने किया है वो सब घर में आता है और साथ ही साथ विंटर ख़त्म हो रहे हैं, सन जो है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में मूव करेगा और इंडिया नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में ही लाई करता है, यानी अब सर्दी खत्म हो रही है, सन की रेज बढ़ेंगी, सन एक्सपोजर बढ़ेगा, तो इस चीज़ को भी सेलिब्रेट किया जा रहा होता है। तो लोहड़ी एक हार्वेस्ट फेस्टिवल भी है एंड पासिंग ऑफ विंटर को भी सेलिब्रेट कर रहा होता है। पर्टिकुलरली डोगरा और पंजाबी फोक फेस्टिवल है। डोगराज जो हैं वो जम्मू एंड कश्मीर में रहते हैं और पंजाबीज तो आप जानते ही हो सब। सो ये कम्युनिटीज़ हैं जो खास तौर पे लोहड़ी मनाती हैं और नॉर्दर्न इंडिया का ये फेस्टिवल है ना, काफ़ी पॉपुलर है, इसके बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। ऑल राइट, चलिए अब आज के जो पीडीएफ है उसके बारे में बता देते हैं। आज जो भी हम पढ़ेंगे डेली सीए में उसका पीडीएफ फ्री सेक्शन के अंदर आपको parcham ऐप में भी मिल जाएगा, फ्री मटेरियल सेक्शन में, या फिर आप टेलीग्राम से भी एक्सेस कर सकते हो parcham का टेलीग्राम चैनल। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां वीडियो का टाइटल होता है उस पर क्लिक कीजिए, मोर का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, काफ़ी सारे आपको वहाँ पे लिंक्स मिल जाएंगे टेलीग्राम के, इंस्टाग्राम के, प्लेलिस्ट्स के, ठीक है, उनको आप फॉलो कर सकते हो। वीकली और मंथली कंपाइलेशंस अगर आपको चाहिए पीडीएफ फॉर्म में तो उसके लिए parcham classes डॉट इन की तरफ आपको मूव करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको मिल जाएगा सब। कल आपका वीकली का सेशन है, सो मंडेज को हमारा वीकली सीए आता है, कल ज़रूर से देखिएगा। पूरे हफ्ते हमने जो भी कुछ पढ़ा है उसका बहुत क्विक और अच्छा रिवीजन आपका हो जाएगा, थियरी फॉर्म में भी, एमसीक्यूज में भी, ठीक है। तो do not miss tomorrow session, same time है सुबह सात बजे। तो कल डेली सीए नहीं आएगा, परसों हम कल और परसों का इकट्ठा करने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, जिन बच्चों के पास में सब्सक्रिप्शन या पीडीएफ बैंक है, सारे ही पीडीएफ इनमें ऐड हो जाते हैं, आप parcham ऐप से चाहें तो ले सकते हैं। All right, yes, current affair year book जो है उसकी जो ई बुक है यानी जो पीडीएफ फॉर्म है वो आपको फिफ्टींथ जनवरी को अवेलेबल करवा दिया जाएगा parcham ऐप पे। सो बस एक दिन का और वेट कर लीजिए, ठीक है। आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो हेल्पलाइन नंबर्स हैं, ईमेल आईडी दिया हुआ है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ओके, चलिए।
अब शुरुआत करेंगे Question of the Day से, जो मैंने आपसे कल पूछा था। जाते जाते क्या क्वेश्चन किया गया था? Yuva Nidhi scheme is launched by which state? Yuva Nidhi scheme जो है वो कौन से स्टेट ने लॉन्च की थी और जिसके तहत जो अनएम्प्लॉयड यूथ होता है उसको कोई ना कोई सहायता राशि दी जाती है। And the answer is Karnataka. सही आंसर किया है सबने। चलिए अब हम बढ़ेंगे आज की ताज़ा खबरों के साथ में। तो सबसे पहले एक तो हमने लोहड़ी फेस्टिवल तो देख ही लिया, अब फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी को एक बहुत इंपॉर्टेंट डे आता है and that is armed forces veterans day. Armed forces veteran day. Veterans कौन होते हैं? जो, जो सीनियर्स होते हैं, राइट। सो उन्हीं को डेडिकेटेड है ये दिन जो कि फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी को मनाया जाता है, आर्म्ड फोर्सेस वेटरन डे, और इसको आर्मिस्टिस डे भी कहा जाता है। ठीक है, किन के ऑनर में? जो भी हमारे वेटरन्स रहे हैं यानी सीनियर्स रहे हैं जिन्होंने सर्व किया है हमारे देश को, उनकी ऑनर के अंदर इस दिन को मनाया जाता है। और साथ ही साथ इस दिन 1953 में जो हमारे पहले कमांडर इन चीफ थे इंडियन आर्मी के, कौन थे? फील्ड मार्शल के एम करियप्पा साहब, वो भी अपनी सर्विसेज से रिटायर हुए थे फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी को 1953 में। इसीलिए इसको वेटरन्स डे, जो अपनी सेवाएँ दे चुके हैं और अब फ्री हैं, उन्हीं के ऑनर के अंदर इस दिन को मनाया जाता है। कब से मनाया जा रहा है? 2016 से। ठीक है, तो फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी याद रहेगा, आर्म्स फोर्सेस वेटरन्स डे आता है। ऑलराइट, नेक्स्ट जो है वो एक सैड डिमाइस है, यानी कि एक बहुत रिनोन्ड पर्सनालिटी का निधन हुआ है, उससे जुड़ी खबर देखते हैं। ओबिचुअरी है, renowned classical singer Prabha Atre ji dies और डाइड एट 92। तो प्रभा आत्रे जी का निधन हो गया है। वो कौन थी? वो एक क्लासिकल सिंगर थी, शास्त्रीय गायिका थी। और कौन से घराने से बिलोंग करती थी? किराना घराना, हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक का किराना घराना। और इनको पद्म विभूषण मिला था कुछ ही समय पहले 2022 के अंदर पद्म विभूषण से सम्मानित हुई थी प्रभा आत्रे जी। उससे पहले उनको पद्मश्री, पद्म भूषण भी मिल चुके हैं। काफ़ी सारे म्यूजिकल जॉनर्स के अंदर वो गा, गायकी अपनी दिखाती थी, ख्याल हो, ठुमरी हो, टप्पा हो, एटसेट्रा। सो बेसिकली क्लासिकल सिंगर थी, हिंदुस्तानी क्लासिकल सिंगर। कौन से घराने से? किराना घराने से प्रभा आत्रे जी। पद्म विभूषण कब मिला? 2022 में मिला। ठीक है, अब एक अवार्ड देख लेते हैं। आ, एक अवार्ड स्कीम है बेसिकली, राइट। इसका नाम है अनुभव अवार्ड स्कीम 2024। कौन सी स्कीम है? अनुभव अवार्ड स्कीम 2024। सो जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो रिटायर होने वाले हैं या हाल ही में रिटायर हुए हैं, वो अपने अनुभव शेयर कर सकें लिख करके, जैसे चिट्ठियां लिखी जाती हैं उस तरह से लिख करके अपने अनुभव शेयर करें कि भाई उनके टाइम में क्या-क्या अच्छी गवर्नेंस प्रैक्टिस हुआ करती थी, किस तरह से काम संभाला जाता था, और जो भी बेस्ट एंट्रीज होंगी फिर उनको अवार्ड दिया जाएगा। ये है अनुभव अवार्ड स्कीम। देखिए अपना अनुभव शेयर करेंगे, कौन लोग शेयर करेंगे? सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो कि रिटायर होने वाले हैं या हो चुके हैं।
रिसेंटली हो चुके हैं। कौन सा डिपार्टमेंट है जो इससे जुड़ा हुआ है अनुभव अवार्ड से? So department of pension and pensioners welfare. इन्होंने ये स्कीम इंट्रोड्यूस की थी 2016 में। कब की थी? 2016 में, ताकि जो इनवैल्यूएबल एक्सपीरियंस है रिटायरिंग सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ का उसको यूटिलाइज किया जा सके और इन लोगों को रिवॉर्ड भी किया जा सके। तो इस स्कीम का मेन एम क्या है? भाई इतना लंबा इनका कार्यकाल होता है तो अपने इनपुट्स शेयर कीजिए आप, गुड गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स जो लाए जा सकते हैं या आपके समय थे, अब आपको लगता है लाए जाने चाहिए, उनके ऊपर आप लिख करके भेज सकते हो and accordingly you will be given awards. चलिए अगली जो खबर है वो thirty third international kite festival. So अब हम स्टेट news की तरफ मूव कर रहे हैं। इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? देखिए काइट फेस्टिवल अलग होगा। काइट फेस्टिवल तो आप राजस्थान के जयपुर में भी देखोगे, साउथ में भी आपको हैदराबाद साइड में भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल जब हम बोलते हैं तो ये गुजरात अहमदाबाद में हर साल मनाया जाता है। ठीक है, अब ऑप्शन के अंदर गुजरात आ गया तो आंख बंद करके इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल मार्क कर दीजिएगा, लेकिन do not get me wrong अगर मैं कहूँ कि काइट फेस्टिवल जयपुर राजस्थान में भी होता है, बिल्कुल होता है, लेकिन international kite festival Gujarat Ahmedabad में हर साल होता है। इस बार थर्टी थर्ड एडिशन था ये इसका, और अभी चल आज वाइंड अप होगा। सो सेवेंथ टू फोर्टीन जनवरी अहमदाबाद गुजरात में इसको ऑर्गेनाइज किया गया। गुजरात टूरिज्म जो डिपार्टमेंट है वो इसको ऑर्गेनाइज कर रहा है। कब से कर रहा है? 1989 से कर रहा है। ठीक है, और उत्तरायण जो मैंने आपको बताना, बताया था कि सन का जो मूवमेंट है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर के अंदर, ये हमारी अर्थ है, राइट। सो ये अगर इक्वेटर है, ये नॉर्दर्न हेमिस्फेयर यानी उत्तरी गोलार्ध हो गया, ये दक्षिणी गोलार्ध हो गया। जो सन है ये इस तरह से मूव करेगी अर्थ के अब सन की जो रेज हैं वो ज़्यादा नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में पड़ेंगी, सन के टुवर्ड्स नॉर्दर्न हेमिस्फेयर टिल्टेड होगा। और जब सन का मूवमेंट साउथ से थोड़ा इधर आता है, यानी अर्थ सीधी से थोड़ा सन की टुवर्ड्स नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में टिल्ट होती है, तो उसको हम उत्तरायण कहते हैं, यानी कि अब सन नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में आएगा, उसको हम मकर संक्रांति के रूप में भी मनाते हैं, राइट। सो, उत्तरायण के आसपास ही पूरा त्योहार या फेस्टिवल जो इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल है अहमदाबाद गुजरात के अंदर मनाया जाता है। समझ में आ गई बात? चलिए ओके, सो अगला भी एक फेस्टिवल है, अब ये आ रहा है राजस्थान से, और यहाँ पे कैमल फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया। राजस्थान में डेजर्ट फेस्टिवल भी होता है, कैमल फेस्टिवल भी होता है। डेजर्ट फेस्टिवल जैसलमेर में होता है। डेजर्ट फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? ये जैसलमेर के अंदर मनाया जाता है, जो कि एक डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान का। और जो कैमल फेस्टिवल है वो बीकानेर के अंदर मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, इन दोनों में कंफ्यूजन होने के बहुत स्ट्रॉन्ग चांसेस होते हैं। तो डेजर्ट फेस्टिवल जैसलमेर में और कैमल फेस्टिवल बीकानेर के अंदर। तो बीकानेर में 2024 कैमल फेस्टिवल आज खत्म हो जाएगा, 12 से 14 जनवरी तक ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा था। So international camel festival kicked off नहीं होगा, अब तो खत्म होने आ रहा है, in Bikaner Rajasthan. International camel festival कहाँ हुआ? राजस्थान के बीकानेर में हुआ।
डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म है जो इसको ऑर्गेनाइज करवाता है। थीम क्या रही इस बार की? थीम रही आइकन्स ऑफ बीकानेर, बीकानेर के आइकन्स। तो ये किनको डेडिकेटेड है थीम? वहाँ के जो क्राफ्ट्समैन होते हैं ना, जो अलग अलग तरह की कलाएं करते हैं, कुछ नक्काशी कर रहे हैं, कोई हाथ से कुछ बना रहे हैं, उनको डेडिकेटेड, लोकल लोगों को, लोकल क्राफ्ट्समैन को डेडिकेटेड ये थीम रही। चलिए यहीं पे एक और क्वेश्चन करती हूँ। मैंने आपको जीआई टैग्स में पढ़ाया था, ऊँट की स्किन के ऊपर ना कुछ बहुत सुंदर सी डिज़ाइंस बनाई जाती हैं और आ, कुछ गोल्डन सा वर्क यूज़ करके और उनकी स्किन को, उन जो हेयर वगैरह उनको हटा करके उसको कुछ कहा जाता है, कोई कला कहा जाता है। सो पर्टिकुलरली बीकानेर साइड में ही ये देखने को मिलती है। ऊंट की स्किन के ऊपर कोई ना कोई डिज़ाइन, नक्काशी बोलिए, डिज़ाइन बोलिए, कलाकारी बोलिए की जाती है, उसको कौन सी कला कहा जाता है और ये जीआई टैग्ड है। ठीक है, चलिए लिखिएगा ज़रूर। सो यूनाइटेड नेशन, अच्छा मज़े की बात यह है कि इस बार 2024 की जो यूनाइटेड नेशन ने ईयर डिक्लेयर किया ना कि जो 2024 है कौन सी, किस चीज़ को डेडिकेटेड ईयर होगा, तो वो कैमलिड्स को डेडिकेटेड है, कैमल्स को नहीं है, कैमलिड्स को है। अब आप पूछोगे मैम दोनों में क्या डिफरेंस है? डिफरेंस होता है, कैमल्स कैमेलिड फैमिली का हिस्सा है, लेकिन इसमें और भी जानवर आते हैं, लामा, अल्पाका, अभी मैं दिखाऊंगी। ठीक है, सो 2024 जो है वो इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स है। ये देखो, ये सारे जानवर कैमेलिड्स में आते हैं। सो, अलग अलग तरह के कैमल्स तो आ ही गए, फिर ये गुआनाको है, अल्पाका है, विक्यूना है, लामा है, तो ये सब कैमलिड्स हैं। So 2024 is the year of not camels, camelids. Okay, अगली news जो है वो तमिलनाडु से आ रही है। Auroville to host national equestrian championship in dressage. इसका मीनिंग अभी मैं समझाती हूँ। सो uh, तमिलनाडु के अंदर, I am sure I must have written somewhere, चलिए देख लेंगे कब से कब तक है। सो, जनवरी के अंदर ही 18 टू 26 जनवरी 2024 ऑरोविले के अंदर पहली बार, ये जो पूरा रीजन है ना तमिल साइड का, पहली बार इक्वेस्ट्रियन से रिलेटेड या ड्रेसेज से रिलेटेड एक नेशनल चैंपियनशिप यहाँ ऑर्गेनाइज की जाएगी। क्या होता है ड्रेसेज? ड्रेसेज का आ, मतलब वो होता है घोड़े पे बैठा जाता है, और घोड़े कभी आपने देखा है कि वो अलग तरह से डांस करते हुए मूव करते हैं, जो बीट्स चल रही होती है, म्यूजिक चल रहा होता है, उसके हिसाब से वो मूवमेंट करते हैं। वो हर्डल्स कूदने वाला नहीं होता ड्रेसेज। ड्रेसेज का मतलब होता है घुड़सवार घोड़े पे बैठते हैं और फिर घोड़ा अलग अलग तरह के डांस मूव्स करता है, तो एक तरह से हॉर्स बैले हो गया ये, आप हॉर्स पे बैठे हुए और हॉर्स बैलेरीना की तरह परफॉर्म कर रहा है। So for the in a first for the region, ये जो पूरा रीजन है ऑरोविले वाला तमिल का ये जो रीजन है, यहाँ पे the red earth riding school है ऑरोविले में तमिलनाडु के अंदर, जो पहली बार होस्ट करेगा national equestrian championship in dressage. Dressage यानी वही जो मैंने आपको बताया, ठीक है। कब से कब तक? 16 टू 18 टू 26 जनवरी तक ये होस्ट करेगा। और इसको बैले ऑन द हॉर्स बैक की तरह भी समझा जा सकता है। ओके, और ये देखिए, थोड़ा ध्यान दीजिएगा इस चीज़ पे, क्योंकि कई बार एग्जाम के अंदर जो भी स्पोर्ट रिलेटेड कोर्ट्स हो गए उनके डायमेंशंस पूछ लिए जाते हैं। तो इक्वेस्ट्रियन इन ड्रेसेज के अंदर जो ये एरिया होता है, अरीना बोला जाता है इसको, जिसके अंदर ये परफॉर्मेंस होती है, उसका डायमेंशन क्या होता है? 60 बाय 20 मीटर अरीना। ओके, 60 मीटर बाय 20 मीटर का होता है, इसी के अंदर ये परफॉर्म करते हैं, जूरी सामने देख रही होती है, अवार्ड दे देती है। ठीक है, तो ऑरोविल के अंदर होस्ट होगी national equestrian championship in dressage January के अंदर ही। गॉट इट? चलिए आगे news पे बढ़ते हैं। अच्छा, अब ये ड्रेसेज जो इक्वेस्ट्रियन इन ड्रेसेज है, ये थोड़े समय पहले भी news में आया था। क्यों? क्योंकि हम पहली बार गोल्ड मेडल लेकर के आए थे एशियन गेम्स में as a team in equestrian in dressage, right. So इससे पहले हम बहुत सालों पहले एक ब्रॉन्ज मेडल लाए थे, लेकिन गोल्ड मेडल हमने पहली बार हासिल किया था। उससे रिलेटेड एक पॉइंट भी देख लीजिए। सितंबर 2023 में जो एशियन गेम्स चल रहे थे हांगझाऊ चाइना के अंदर, एशियन गेम्स 2022 जो कि 2023 में करवाए गए थे, उसमें हम टीम गोल्ड मेडल लाए थे इक्वेस्ट्रियन ड्रेसेज टीम में। चार लोगों की एक पूरी टीम थी जिन्होंने ये मेडल जीता था। ठीक है, ओके। अगली news देखते हैं डिफेंस सेक्शन से। INS Cheetah, Guldar and Kumbhir decommissioned. Decommissioned हुई हैं तीन नेवल शिप्स। क्या नाम है? चीता, गुलदार और कुंभीर। डीकमीशन का मतलब अब ये सर्विस में नहीं रही, अब इनको यूज नहीं किया जाएगा। कमीशन करना यानी सर्विस में लेना, स्टार्ट करना, यूज करना। डीकमीशन यानी अब सर्विस में नहीं लिया जाएगा। ठीक है, 40 साल की सर्विस के बाद इन तीनों शिप्स को डीकमीशन कर दिया गया। कहाँ हुआ ये event? Port Blair, Andaman and Nicobar islands में हुआ। और इनको कमीशन कब किया गया था तो रिस्पेक्टिवली देखेंगे तो 1984, 85, 86, इसको 84 में, 85 में, 86 में इंडियन नेवी का हिस्सा बनाया गया था। अब इनको डीकमीशन कर दिया गया है। देन अगली news देखते हैं, रक्षा मंत्री यानी कि डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जो हैं, approves proposal to launch group term insurance scheme for casual paid labourers engaged by BRO। यानी कि बॉर्डर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो हमारी होती है, जो हमारे बॉर्डर एरियाज में इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड्स वगैरह डेवलप करती है, उनके, उनसे जुड़े हुए जो कैजुअल पेड लेबर्स हैं, है ना, जिनको हम कह सकते हैं कि जब काम आया, जब प्रोजेक्ट आया तब उनको बुलाया, फिर उनको भेज दिया, तो उन लोगों के लिए एक ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम, ताकि अगर उनको कोई नुकसान हो तो उनको एक इंश्योरेंस मिल जाए, ऐसी ग्रुप टर्म इंश्योरेंस स्कीम के लिए अप्रूवल दे दिया है रक्षा मंत्री जी ने। इतनी बात समझ में आ गई। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो कैजुअल प्रोजेक्ट्स होते हैं उनमें जो लोग शामिल हैं उनके लिए टर्म ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम को अप्रूवल दे दिया गया। ओके, चलिए अब ये जो कैजुअल पेड लेबर्स हैं, या तो ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम में एंगेज्ड हों या फिर जनरल रिजर्व इंजीनियर फोर्स जो होती है इनके किसी ना किसी प्रोजेक्ट में लगे हुए हों, तो इन लोगों को 10 लाख रुपए का इंश्योरेंस दिया जाएगा in case of death. In case of death या तो इनकी फैमिली को, नहीं तो इनके जो नेक्स्ट किन होंगे यानी रिश्तेदार हैं उनको दे दिया जाएगा। तो 10 लाख रुपए का ग्रुप इंश्योरेंस यानी हर एक व्यक्ति को 10-10 लाख रुपए मिलेंगे in the event of their death while they are working for BRO. ठीक है, समझ में आई इतनी बात? आगे देखते हैं। सो, इसके तहत और भी कुछ बेटरमेंट्स इन्होंने किए हैं कैजुअल लेबरर्स के लिए। सो, पहली चीज़ तो preservation and transportation of mortal remains, जो uh, अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो उनका जो शव है उनको संभाल के रखना और घर वालों के सुपुर्द करना और जो पूरी कॉस्ट वगैरह इन सब में आएगी उसको भी बेयर करना। जो फ्यूनरल असिस्टेंस दी जाती थी, पहले एक हज़ार रुपये दी जाती थी दाह संस्कार या दफनाना जो भी फ्यूनरल से रिलेटेड प्रोसीजर्स होते हैं, अब उसको बढ़ा करके दस हज़ार रुपये कर दिया गया है। और जो in case of death immediate fifty thousand की एडवांस, जो भी टोटल इनको दस लाख रुपए फॉर एग्जांपल मिलने हैं ना, तो उसमें से immediately fifty thousand rupees as advance payment ex gratia compensation में के तौर पे इनको दे दिया जाएगा कि हाथों हाथ जैसे इवेंट ऑफ डेथ होता है फिफ्टी थाउजेंड घर वालों को दे दिए जाएंगे और बाकी का जो पेमेंट है वो बाद में कर दिया जाएगा। एक्स ग्रेशिया कॉम्पनसेशन क्या होता है? एक्स ग्रेशिया का मतलब होता है जो आप सहानुभूति, फिक्र, ह्यूमैनिटेरियन एंगल से करते हो, लॉ में कहीं लिखा हुआ नहीं है कि आपको करना है, ठीक है। तो जो एक्स ग्रेशिया कॉम्पनसेशन किया जा रहा है out of, out of concern, out of humanity, उसमें से पचास हज़ार की इमीडिएट एडवांस पेमेंट भी की जाएगी। सो, कितने लाख का इंश्योरेंस दिया जाएगा? टेन लाख रुपी का ग्रुप इंश्योरेंस करवाया जा रहा है। अगली जो खबर आ रही है, अब हम नेशनल कैटेगरी की तरफ मूव करेंगे, स्टेट रिलेटेड news हो गई। मूल्य प्रवाह 2.0, मूल्य, मूल्य का आप एथिक्स के एंगल से कर सकते हो, हमारे मूल्य क्या हैं, हमारे एथिक्स क्या हैं। सो मूल्य प्रवाह, values and ethics in higher education, ये जो मूल्य प्रवाह 2.0 है ये किसने लॉन्च किया है, क्यों लॉन्च किया है, ये समझना है। सो मूल्य प्रवाह 2.0 यूजीसी के नए डायरेक्टिव हैं एथिकल एजुकेशन इन इंडिया के लिए। डायरेक्टिव का मतलब हो गया के नए निर्देश हैं। तो यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो हायर एजुकेशन कॉलेज वगैरह होते हैं ना, उनको वो यूजीसी के अंडर में आते हैं। तो यूजीसी ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं कि किस तरह से हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस जो हैं, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज हैं, वो मूल्य प्रवाह 2.0 के दिशा निर्देश फॉलो करेंगी। अब इस दिशा निर्देश में क्या कहा गया है कि आप कितने एथिकली अपना इंस्टीट्यूशन चलाएं, किसी को प्रमोट करना है तो ऐसा नहीं कि आप फेवरिज्म करिए, आप परफॉर्मेंस बेसिस करिए, सेक्सुअल हरासमेंट जैसे केसेस नहीं हो। सो एक ओपन अप्रोच के साथ इंस्टीट्यूशन और देश के भले में सारे डिसीजन होने चाहिए, इंडिविजुअल फेवरिज्म नहीं होना चाहिए। इन सबको ध्यान में रखते हुए मूल्य प्रवाह 2.0 गाइडलाइंस या डायरेक्टिव्स इशू किए हैं किसने? यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यानी कि यूजीसी ने किए हैं। ठीक है, अब इसी को हम समझ लेते हैं। सेट ऑफ गाइडलाइंस हैं जो कि यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन ने लॉन्च की है, उनको कहा गया है मूल्य प्रवाह 2.0।
सो ओरिजिनल मूल्य प्रवाह गाइडलाइंस भी थी, इससे पहले भी थी, तभी तो 2.0 आया ना। सो, इससे पहले जो गाइडलाइन थी वो 2019 में इंट्रोड्यूस कर दी गई थी और अभी जो लाया गया है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? Human values, professional ethics higher education institutions में आने चाहिए। ह्यूमन वैल्यूज ताकि हरासमेंट वगैरह नहीं हो, प्रोफेशनल एथिक्स ताकि भाई फेयर ट्रीटमेंट हो सभी का, और अटमोस्ट ट्रांसपेरेंसी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर होनी चाहिए, पब्लिक हित में, देश के हित में होनी चाहिए, पर्सनल हित में नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। Government Z E D scheme of for M S M Es hit 1 lakh certification milestone. News क्या बोलती है? news बोलती है कि गवर्नमेंट की जेड ई डी स्कीम क्या है? Z E D zero effect zero defect scheme, ठीक है। तो zero effect zero defect scheme जो है जेड ई डी, जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस से जुड़ी हुई है, उसमें कितने सर्टिफिकेट बांट दिए गए हैं? 1 लाख सर्टिफिकेट का माइलस्टोन या मील का पत्थर अचीव कर लिया गया है। तो अब इस news से एक ही चीज़ हमें समझनी है कि जेड ई डी स्कीम क्या है, ठीक है। बाकी तो सिंपल सी news है, इससे रिलेटेड कुछ नहीं पूछा जाएगा। कितने सर्टिफिकेट बांटे गए कोई पूछेगा क्या? नहीं पूछेगा। जब तक एग्जाम आएंगे नंबर ऑफ सर्टिफिकेट बढ़, बढ़ जाएंगे, राइट। सो अब ये zero effect zero defect scheme क्या है? तो इसका मेन काम है कि एनवायरमेंटली सस्टेनेबल मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस जो होती हैं, ऐसे मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस जिनमें कुछ ना कुछ बनाया जा रहा है, सर्विसेज की बात नहीं हो रही, कुछ ना कुछ बनाया जा रहा है और वो एनवायरमेंट फ्रेंडली तरीके से हो रहा है, और कोई ना कोई MSME, micro small medium enterprise यानी कि सूक्ष्म लघु और मध्यम वाली जो एंटरप्राइजेस हैं वो उनको कर रही हैं, तो इनको सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है ZED का, कि आप कुछ भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं डाल रहे हो, कोई डिफेक्ट नहीं है आपके मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम में, बढ़िया सा आपका सिस्टम है, तो आपको सर्टिफिक-, सर्टिफाई किया जा रहा है। तो इस स्कीम के तहत सर्टिफाई किया जाता है ऐसी MSMEs को जो कि मैन्युफैक्चरिंग कर रही हैं और एनवायरमेंटली सस्टेनेबल तरीके से कर रही हैं, ठीक है। चलिए, सो इसको लॉन्च किया गया था 2016 अक्टूबर में और इसके अंदर 3 तरह के सर्टिफिकेट दिए जाते हैं, गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज, और इनके लिए राशि ली जाती है, ठीक है, इनके लिए पेमेंट लिया जाता है बिकॉज आपको एक सर्टिफिकेट दिया जा रहा है। लेकिन ये जो स्कीम है, इस स्कीम के तहत वो जो सर्टिफिकेट लेने के लिए आपको राशि देनी पड़ रही है ना, उसमें आपको सब्सिडी दे दी जाती है, 75% की रिबेट मिल जाएगी। जैसे मान लीजिए अगर, अ, 40,000 की, अ, आपकी, अ, सर्टिफिकेट वैल्यू है तो उस पर 75% रिबेट दे दिया जाएगा, ठीक है जी। सो 20 परफॉर्मेंस बेस्ड पैरामीटर्स होते हैं जिनके बेसिस पे सर्टिफिकेट प्रोवाइड किए जाते हैं, गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज कैटेगरी के अंदर। ओके, अब जो स्कीम है वो फाइनेंशियल असिस्टेंस देती है up to 75% on total cost of certification, और इसमें मैक्सिमम 50,000 रुपए तक की आपको सब्सिडी दे दी जाएगी, रिबेट दे दी जाएगी कि आपको सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा और आपको पैसे भी कम देने पड़ेंगे। दिसंबर 2023 से यानी हाल ही के अंदर जो विमेन से जुड़ी हुई MSMEs है ना, उनके लिए स्कीम के में कंप्लीटली फ्री कर दिया गया है सर्टिफिकेशन वगैरह।
जब एक बार ZED certificate मिल जाता है किसी एमएसएमई को तो वो वैलिड कितने समय तक रहता है? तीन साल तक रहता है और ये सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ी हुई एमएसएमईज पे लागू होता है, सर्विस पे लागू नहीं होता है। ठीक है जी। अब ये सब क्यों किया जा रहा है? ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा मिले ऐसे एमएसएमईज को जो कि एनवायरनमेंट से सस्टेनेबिलिटी के साथ में प्रोडक्शन कर रहे हैं, ताकि जो गवर्नमेंट के प्लान है ना कि हमें CO two emissions one billion tons तक रोकने हैं, है ना, रिड्यूस करने हैं 2030 तक, या फिर हमें कार्बन इंटेंसिटी 45% तक करनी है 2030 तक, या फिर हमें नेट ज़ीरो एमिशन टारगेट तक पहुंचना है 2070 में, इसमें कंट्रीब्यूशन मिल सके। इस तरह की कुछ स्कीम्स लाई जाएंगी, बेनिफिट्स लाई जाएंगी, तभी तो लोग काम करेंगे। ठीक है, इसलिए इस स्कीम का फायदा देश को है। अगली जो news है वो एक पर्सन से रिलेटेड है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अपने एक भाषण के अंदर जो ई प्लेटफॉर्म से वो दे रहे थे, उन्होंने अपना एक तरह से होमेज पे किया है, याद किया है, तारीफ की है एक व्यक्ति की, एंड वो हैं आई श्री सोनल माँ, जो ऑफकोर्स अब नहीं रही पर उनसे जुड़ी हुई जो संस्थाएं चलती हैं और इन्होंने जो कंट्रीब्यूशन दिया उनको याद किया। ठीक है, सो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लॉडेड यानी कि तारीफ की, बढ़ चढ़ के बोला जो आई श्री सोनल माँ ने कंट्रीब्यूशन दिया है देश के वेलफेयर के लिए। और क्यों? क्योंकि इनका सेंटिनरी सेलिब्रेशन था। सेंटिनरी यानी 100 साल, इनकी बर्थ के 100 साल पूरे हो चुके थे थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को। ठीक है, तो इसलिए इनसे रिलेटेड उन्होंने एक वक्तव्य दिया। अब आई श्री सोनल माँ कौन थी या फिर इनका कंट्रीब्यूशन क्या रहा, ये कौन सी कम्युनिटी से रिलेटेड थी? तो ये चारण समुदाय जो है, चारण चारण लोग यूजली कवि होते हैं या लिखते हैं या पढ़ते हैं या पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड बातें करते हैं, स्कॉलरली कम्युनिटी होती है। सो चारण कम्युनिटी को ये बिलोंग करती थी और उन्होंने काफ़ी सारे लोगों को, यूथ को गाइड किया है कि किस तरह से अपना जीवन जीना चाहिए एट्सेट्रा। सो ये एक इंस्पिरेशन रही हैं, इनकी जो भी राइटिंग्स रही हैं, इनके जो भी बातचीत रही है, भाषण रहे हैं, वो सब एक पॉजिटिव एंगल से कंट्री डेवलपमेंट के अंदर इन्होंने नेशन डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट किया है। पार्टीशन के समय सोनल माँ ने जूनागढ़ के लिए भी जंग लड़ी थी कि नहीं वो यहीं रहना चाहिए। एंड फिफ्टी फर्स्ट 51 कमांडमेंट्स हैं इनके, एक तरह से निर्देश बोल दीजिए या फिर आज्ञा बोल दीजिए। तो 51 कमांडमेंट्स जो हैं सोनल माँ के, वो भी एक गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं चारण समुदाय को कि किस तरह से आपको अपनी लाइफ लीड करनी चाहिए। तो आई श्री सोनल माँ, जिनके बारे में पीएम मोदी साहब ने बढ़ चढ़ के बोला। अगली जो खबर है वो स्पोर्ट्स की तरफ से आ रही है। बीच गेम्स 2024 हो चुके हैं कंक्लूड। सो पहले multi sports beach game India के अंदर ऑर्गेनाइज किए गए, बहुत सारे स्पोर्ट्स का जिसके अंदर समावेश देखा गया, मलखम भी हो रहा है तो बीच सॉकर भी हो रहा है, etcetera etcetera. So multi sport पहले बीच गेम्स इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइज किए गए। कहाँ किए गए थे? घोखला बीच दीव के अंदर किए गए थे, जो कि एक ब्लू सर्टिफिकेट वाली बीच है, ब्लू सर्टिफाइड बीच है। ब्लू सर्टिफाइड बीचेस वो होती हैं जो कुछ एक क्राइटेरिया फॉलो करती हैं, अभी मैं अगली स्लाइड में बताऊंगी। बहुत साफ सुथरी होती हैं, पानी बहुत साफ होता है, पोल्यूशन नहीं होता है, एटसेट्रा।
सो, यहाँ पे घोघला बीच दीव के अंदर ये बीच गेम्स 2024 कंक्लूड हुए। कौन विनर रहा इन गेम्स में? मध्य प्रदेश जो है वो ओवरऑल चैंपियन की तरह उभरा है। याद रखेंगे मध्य प्रदेश ओवरऑल चैंपियन बना है बीच गेम्स 2024 का। टोटल 18 मेडल जीते जिनमें 7 गोल्ड मेडल्स थे। ओके, इसके बाद महाराष्ट्र आया और थर्ड पोजीशन पे तीन एंटिटीज हैं, दो तो स्टेट हैं तमिलनाडु और उत्तराखंड, और एक जो होस्ट थे दादरा नगर हवेली एंड दमन एंड दीव, ये यूनियन टेरिटरी भी थर्ड पोजीशन पे आई है। बीच सॉकर की अगर हम बात करें तो लक्षद्वीप रहा टॉप पे। ये तो ओवरऑल मैंने बताया, ओवरऑल मध्य प्रदेश जीता है, लेकिन बीच सॉकर जो एक गेम है उसमें लक्षद्वीप ने टॉप किया है। ठीक है जी, तो ये ध्यान रखना है आपको रिजल्ट। अब क्योंकि मैंने कहा था कि जो घोघला बीच है वो ब्लू सर्टिफाइड है, तो ब्लू सर्टिफिकेशन क्या होता है? एक इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड लेबल होता है, ठीक है, जो कि 33 क्राइटेरिया पूरे करने पे दिया जाता है, यानी कि डिफिकल्टी से मिलता है, और चार मेजर हेड्स के अंदर इन क्राइटेरिया को बांटा जाता है, यानी चार एरियाज में टोटल 33 पैरामीटर्स अगर आप पूरे करोगे तो आप ब्लू सर्टिफाइड बीच कहलाओगे। जैसे कि एनवायरनमेंट, एजुकेशन और इन्फॉर्मेशन वहाँ प्रॉपर होनी चाहिए, जो पानी की क्वालिटी है वो अच्छी होनी चाहिए, बेदिंग वाटर वगैरह की क्वालिटी, एनवायरनमेंट मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए, कंजर्वेशन और सेफ्टी सर्विसेज बीच के ऊपर अच्छी होनी चाहिए। तो ये चार पैरामीटर्स हो गए, मेन ब्रॉड कैटेगरीज हो गई, इनमें 33 क्राइटेरिया फुलफिल करने पे ब्लू सर्टिफिकेशन मिलता है। इंडिया में कितनी बीचेस हैं जो ब्लू सर्टिफाइड है? ट्वेल्व, ट्वेल्व बीचेस हैं। ठीक है, अब हर एक का नाम मैं नहीं पढ़ूंगी, पर आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए ये पोस्टर मैंने इनकॉर्पोरेट कर दिया है, आप इसको आराम से पढ़ सकते हो बिकॉज पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल करवा दिया गया है। ठीक है, और ये मैंने यहाँ लिख भी दिया है, अगर आपको पिक्चर से ठीक से पढ़ने में नहीं आए you can read it out from your. ठीक है, how many blue flag beaches, blue flag certified beaches 12। ठीक है, चलिए, और जो लास्ट में दो एडिशंस हुए हैं ना भी रिसेंट मोस्ट, वो देख लीजिए। लक्षद्वीप की दो बीचेस हैं जिनको ब्लू सर्टिफिकेट मिला था, मिनिकॉय ठुंडी बीच एंड कदमत बीच। ओके, और अभी पीएम मोदी जी ने जो फोटोज डाली थी वो भी ब्लू सर्टिफाइड बीचेस से थी। चलिए अगली news देखते हैं। नाइन्थ एशियन विंटर गेम्स जो होने वाले हैं, अभी नहीं होंगे, 2025 में होंगे। कब होंगे? 2025 में, 28 फरवरी से 9 मार्च। सो, उन नाइन्थ एशियन विंटर गेम्स से रिलेटेड कुछ चीज़ें अनवील की गई हैं, उजागर की गई हैं, स्लोगन, एम्बलम और मैस्कॉट्स। ठीक है, सो जो नाइन्थ एशियन विंटर गेम्स हैं कहाँ होंगे? हार्बिन चाइना में होंगे, 2025 में होंगे, फेब मार्च में, राइट। गेम का स्लोगन क्या रखा गया है? Dream of winter love among Asia. Dream of winter love among Asia. जैसे जैसे ये गेम्स पास आएंगे उस समय और वापस हम इनको पढ़ेंगे, पर अभी के लिए थोड़ा ध्यान रखेंगे। मैस्कॉट्स जो हैं, जो रिवील किए गए हैं वो कौन है? बिन बिन एंड निनी, दो साइबेरियन टाइगर्स हैं। साइबेरियन टाइगर के कब्स हैं, रादर टाइगर नहीं है, उनके बेबीज हैं। और रियल टाइगर कब से इंस्पायर्ड हैं, जो कि हेलोंगजियांग साइबेरियन टाइगर पार्क के अंदर जन्मे थे। ऑफिशियल एम्बलम जो है उसका नाम दिया गया है ब्रेक थ्रू।
ब्रेक थ्रू। तो ये तीन चीज़ें नाइन्थ एशियन विंटर गेम्स के कॉन्टेक्स्ट में अनवील की गई हैं। ठीक है जी, आगे बढ़ेंगे। अब थोड़ी स-, अ, कुछ बैंकिंग से रिलेटेड देख लेते हैं news. So RBI cancels licence of Hiriyur, uh, urban cooperative bank with immediate effect. So Hiriyur urban cooperative bank जो है उसका लाइसेंस आरबीआई ने इमीडिएट इफेक्ट से रद्द कर दिया है कि अभी से बिल्कुल रद्द कर दीजिए। क्यों? अ, अच्छा, पहले तो ये बैंक कहाँ है? ये कर्नाटका के अंदर। Hiriyur urban cooperative bank is in Karnataka. क्यों किया गया इसका लाइसेंस रद्द? बिकॉज इसके पास एडिक्वेट फंड्स ही नहीं है, ये बैंकिंग कर ही नहीं सकता, ना एडिक्वेट कैपिटल है, ना आगे के अर्निंग प्रोस्पेक्ट्स हैं, तो आप अपने ग्राहकों को भी क्या दोगे, राइट? इसलिए इसको बंद करवा दिया गया है। और क्योंकि इट कुड नॉट कंप्लाई, यानी कि ये, अ, अग-, उन, उन पैरामीटर्स पे खरा नहीं उतर पाया जो कि प्रोविजंस में दिए गए हैं of section 11(1 and section 22(3D read with section 56 of Banking Regulation Act 1949 as per RBI। ये जो इन्फॉर्मेशन है सिर्फ बैंकिंग वाले एस्पायरेंट्स ध्यान दें, बाकियों को ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है अगर आप बैंकिंग नहीं दे रहे हो exam. Rural ministry partners with SBI for SHG loans. अगली खबर जो है बैंकिंग फाइनेंस सेक्टर से। सो रूरल मिनिस्ट्री जो हमारी है किसके अंडर में आती है? गिरिराज सिंह जी के अंडर में आती है। सो पंचायती राज और रूरल मिनिस्ट्री है। सो रूरल मिनिस्ट्री ने पार्टनर किया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ सेल्फ हेल्प ग्रुप लोन्स देने के लिए। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स क्या होते हैं? छोटे-छोटे ग्रुप्स होते हैं, यूजुअली, अ, जो लोकल लेवल्स होते हैं उन पे बनते हैं, थोड़ी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस लाने के लिए, ठीक है। तो इन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, ग्रुप्स को एसबीआई के साथ मिलके रूरल मिनिस्ट्री और एसबीआई ने साथ मिलकर के इनको लोन्स देने के लिए, अ, पहल की है। आगे बढ़े हैं रादर। सो इनका मेन एम क्या है कि जो एंटरप्राइज फाइनेंसिंग होती है रूरल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की, उनकी तरफ उन, उसके पूरे प्रोसेस को स्ट्रीमलाइन किया जाए। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स ना छोटे-छोटे काम करते हैं, जैसे, अ, कशीदा कर लिया, घर के अचार पापड़ वगैरह बना लिए। So usually female led groups होते हैं, यूजली मेल, मेल भी हो सकते हैं पर फीमेल लेड ग्रुप्स होते हैं, और ये छोटे-छोटे अपने बिजनेस कर रहे होते हैं। तो इनको लोन्स मिलना डिफिकल्ट होता है, बहुत सारा पेपर वर्क होता है, कोलेटरल वगैरह कई बार मांग लिए जाते हैं। तो ऐसे लोगों को फिनेंसिंग इजीली मिल जाए ताकि रूरल डेवलपमेंट भी हो सके, इसके लिए रूरल मिनिस्ट्री और एसबीआई साथ में आए हैं। सो स्पेशलाइज्ड फाइनेंशियल प्रोडक्ट के तौर पे इन्होंने स्वयं सिद्ध एक प्रोडक्ट लॉन्च किया है। एसबीआई ने कौन सा प्रोडक्ट लॉन्च किया? स्वयं सिद्ध। अब ये जो स्वयं सिद्ध है इसके तहत अगर 5 लाख रुपए तक के लोन लेने होंगे ना इन self help group women organisations को, पर्टिकुलरली विमेन एंटरप्रेन्योर्स को, तो वो ले सकती हैं स्वयं सिद्ध के तहत, जिससे कि जो भी ट्रेडिशनल बैंकिंग में चैलेंजेस आते हैं, लोन्स नहीं मिलते हैं, या फिर टर्न अराउंड टाइम कि भाई हमने अप्लाई तब किया था, मिल पता नहीं कब रहा है, इस सबको रिड्यूस किया जा सके। ठीक है, तो स्वयं सिद्ध रूरल मिनिस्ट्री और एसबीआई की मिलीजुली पहल हो गई।
ओके, सो अब हम बढ़ेंगे हमारे आ, जो क्वेश्चन सेगमेंट होता है। पहले आज की जो भी news है उससे रिलेटेड मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन करवा दूँगी, फिर हम पिछले कुछ दिनों से रिलेटेड भी क्वेश्चंस करेंगे और फिर कल आप अपने पूरे वीकली रिवीजन को करके फिर ही मुझे अगली क्लास में मिलेंगे। चलिए, सो दिसंबर से जुलाई तक का अगर आपको सिक्स मंथ पूरी हेडलाइंस तैयार करनी है कैटेगरी वाइज तो आप सीए रफ्तार की तरफ मूव कर सकते हो, parcham ऐप और वेबसाइट दोनों पर मिल जाएगा। और अगर आपको अपनी जनरल अवेयरनेस की तैयारी करनी है history, geography, polity, economy, science, static GK, तो आप इस कोर्स की तरफ मूव कर सकते हो। parcham ऐप पे है, इंट्रोडक्टरी वीडियो, फ्री क्लासेस वगैरह सब देख लीजिएगा। इसमें स्टैटिक जी के कोर्स मैंने लिया है। ऑल राइट, शुरू करें आज के रिवीजन क्वेश्चंस के साथ में। चलो एक्टिव हो जाओ, आ जाओ। Prabha Atre, the renowned Hindustani classical vocalist, is associated with which gharana? Prabha Atre ji कौन से घराने से जुड़ी हुई थी जिनका हाल ही में अभी निधन हो गया? आंसर क्या होगा? आंसर होगा किराना घराना, ए। Alright, next question. What is the insured value provided by group term insurance scheme in case of any kind of death of BRO engaged casual paid laborers family next of kin? हमने देखा था BRO के साथ जो भी casual laborers जुड़े हुए होंगे अगर उनकी डेथ हो जाती है तो ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम के तहत कितने लाख का मुआवजा उनको दिया जाएगा? What is the right answer? The right answer is C, दस लाख रुपए। Next question, Which state emerged as overall champion in Beach Games 2024? Overall champion कौन सा राज्य रहा बीच गेम्स 2024 के अंदर? The right answer will be D, Madhya Pradesh. Next question, the International Camel Festival is organized in which district of Rajasthan? International Camel Festival Rajasthan के कौन से डिस्ट्रिक्ट में ऑर्गेनाइज किया गया? And the right answer is Bikaner. Jaisalmer के अंदर डेजर्ट फेस्टिवल होता है, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्य प्रवाह 2.0 is associated with which body? मूल्य प्रवाह 2.0 कौन सी बॉडी के साथ एसोसिएटेड है इन चारों में से? हमने देखा था University Grants Commission, so UGC will be the right answer. All right, so अब हम कुछ प्रीवियस डे के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, tropical cyclone Alvaro hit which country? कौन सी कंट्री को ट्रॉपिकल साइक्लोन अल्वारो ने हिट किया था? The right answer is Madagascar, African country Madagascar. Which country hosted exercise Sea Dragon 24? Exercise Sea Dragon 24 किसने होस्ट की? So the answer is USA. USA ने होस्ट की, मल्टीलेटरल एक्सरसाइज थी। Okay, next, which city hosted the first inland waterways development council meeting? किस शहर ने पहली अंतर्देशीय जलमार्ग विकास परिषद की बैठक की मेजबानी की? First inland waterway development council meeting कहाँ हुई थी? आंसर इज ए, कोलकाता के अंदर हुई थी। Next question, Ganga Sagar Mela is organised in which Indian state? कौन से स्टेट में गंगा सागर मेला ऑर्गेनाइज किया जाता है? The right answer is West Bengal. शाबाश। And I think the last question, और इसके बाद Question of the Day आएगा। Ustad Rashid Khan who passed away recently, वो क्लासिकल वोकलिस्ट थे, कौन से घराने से?
Okay, so उस्ताद राशिद खां कौन से घराने से संबंध रखते थे? रामपुर सहसवान घराना। And yes, this is your question of the day. जल्दी से इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देंगे। आज के लिए इतना ही, इस पूरे वीक के लिए इतना ही। अब आप कल करेंगे अपनी वीकली सीए का क्विक रिवीजन और उसके बाद हम दोनों दिन की सीए के साथ नया हफ्ता शुरू करेंगे। Until we meet next, take very good care of yourself. Bye bye.